नमस्कार, William Shakespeare का नाटक Julius Caesar हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज उसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखते हैं। कोशिश करूँगी ज़्यादा से ज़्यादा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको देने की। दो तीन बुक्स मैंने निकाल के रखी हुई हैं। चलिए पहली किताब में से देखते हैं। पहला क्वेश्चन है वहाँ पर, to which period of Shakespeare's dramatic career does Julius Caesar belong? यानी शेक्सपियर का जो ड्रामेटिक कैरियर है उसके किस पीरियड को ये Julius Caesar बिलोंग करता है? तो ये थर्ड पीरियड को बिलोंग करता है। फिर है second question, the story of Julius Caesar belongs to. तो जो कहानी है Julius Caesar की वो रोमन हिस्ट्री की कहानी है, तो यहाँ बी सही आंसर है। फिर थर्ड क्वेश्चन है, what is the probable date of the composition of the play? यानी इस नाटक को लिखने की प्रोबेबल संभावित जो तारीख है, मतलब जो साल है वो कौन सा है। तो यहाँ जो ऑप्शंस दे रखे हैं उनमें 1599 नहीं है, तो इसलिए पहले मैंने 1600 मार्क किया था, लेकिन जब कई जगह देखा तो 1599 दे रखा था, तो ये सही डेट है। फिर देखिए ये क्वेश्चन मुझे सही नहीं लगा, name the play which most closely resembles Julius Caesar. उस नाटक का नाम बताइए जो Julius Caesar से रिजेंबल करता है, उसके जैसा है। तो हर नाटक अपने आप में डिफरेंट है, अलग है। यहाँ हेमलेट मैंने इसलिए मार्क कर दिया क्योंकि वो भी एक रिवेंज ट्रेजेडी है, वहाँ भी हेमलेट बदला लेता है अपने पिता की मृत्यु का, उसके पिता की हत्या की जाती है और उनकी हत्या का बदला हालाँकि एंड में ले पाता है। और यहाँ भी Julius Caesar की हत्या की जाती है और उसका बदला उसका भतीजा लेता है, मतलब तीन लोग मिलकर मार्क एंटनी और लेपिडस और ऑक्टेवियस सीजर मिलकर लेते हैं। तो थोड़ा जो रिजेम्बलेंस है, सिमिलैरिटी है, वो हेमलेट से है, बाकियों से तो बिल्कुल नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ हेमलेट मार्क कर दिया था। अ, फिर फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, where does the first scene of Julius Caesar open. तो पहला दृश्य जहाँ खुलता है वो रोमन स्ट्रीट में खुलता है। रोम की एक गली है, आपको याद होगा फ्लेवियस और मेरुलस लोगों को भगा रहे हैं, तो वो रोमन स्ट्रीट में खुलता है पहला दृश्य। फिर है what do Flavius and Marullus, इनका नाम भी आ गया, say to the Roman people. तो ये फ्लेवियस और मेरुलस क्या कहते हैं रोम के लोगों से, तो इसका जवाब है B, they rebuke the crowd for their fickleness and ingratitude. वो भीड़ को डांटते हैं कि भाई आप लोग कितने कृतघ्न हो। फिकल होते हैं जो वेवरिंग माइंड होते हैं, कभी किसी के साथ कभी किसी के साथ, तो भीड़ तो इसी तरीके की होती है। तो आ, वो डांटते हैं कि अभी तक तो आप पोम्पी के गुण गाते थे और अभी Julius Caesar की लिए खुशियाँ मना रहे हो, तो इसके लिए वो डांटते हैं। इनग्रेटिट्यूड माने कृतघ्नता होती है, एहसान फरामोशी।
फिर देखिए question number seven these growing feathers plucked from Caesar's wing will make him fly an ordinary pitch यानी ये जो सीजर्स के हम पंख उखाड़ रहे हैं, इससे वो ऑर्डिनरी पिच पर उड़ेगा, यानी ज़्यादा ऊँची उड़ान नहीं भरेगा। Who is the speaker of these words तो किसने ये शब्द बोले हैं and to whom these words have been spoken तो पहले सीन में ही आते हैं ये शब्द और ये फ्लेवियस कहता है मेरुलस से। फिर है what does Caesar say to Antony on the occasion of the feast of Lupercalia तो ये त्यौहार जो हो रहा होता है ल्यूपरकल का त्यौहार मनाया जा रहा होता है तो वहाँ पर सीजर एंटनी से क्या कहता है? तो इसका जवाब है he asks Antony to touch Calpurnia with his leathern thong यानी Julius Caesar एंटनी से ये कहता है कि मेरी जो पत्नी है कल्पुर्निया, उसको तुम छू लेना। ये माना जाता था कि ल्यूपरकल के जो त्यौहार है उसमें जो खिलाड़ी हैं या जो दौड़ने वाला बंदा है, वो अगर किसी संतानहीन स्त्री को छू ले, यानी कल्पुर्निया के बच्चे नहीं हैं तो अगर वो टच कर ले एंटनी उसको तो आ, उसके बच्चे हो जाएँगे। तो ऐसा सुपरस्टिशन था, अंधविश्वास था और सीजर यही कहता है एंटनी से। अच्छा लेदर थोंग क्या होता था? चमड़े का एक लंगोट जैसे पहनते हैं ना, पहलवान लोग दौड़ लगाते हैं या कुश्ती लड़ते हैं तो लंगोट पहनते हैं। तो थोंग उसी को कहा जाता है। लेदर्न वो चमड़े का बना हुआ होता था, तो जो खिलाड़ी होते थे वो वही पहनते थे उस वक्त रोम में जब खेल होते थे तो तो वो वही कहता है कि उससे ज़रा टच कर देना। The as Caesar passes by who addresses Caesar with a prophecy जब सीजर गुजरता है तो सीजर को कौन एड्रेस करता है, यानी संबोधित करता है विद अ प्रोफेसी माने भविष्यवाणी के साथ। कौन भविष्यवाणी करता है? और उसे ये कहता अच्छा आगे वाले क्वेश्चन में आ ही रहा है, अभी मैं आपको क्या बताऊँ। तो ये जो भविष्यवाणी करता है वो सूत सेयर होता है। सूत सेयर माने भविष्यवक्ता होता है। तो एक सूत सेयर है जो कि भविष्यवाणी करता है। फिर what does the soothsayer say to Caesar तो भविष्यवाणी में वो भविष्यवक्ता सूत सेयर क्या कहता है सीजर से? वो सीजर से कहता है बिवेयर यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंट है beware of Ides of March ये कहता है है ना, काफ़ी मिसप्रिंट है। बिवेयर माने सावधान रहना, आइड्स ऑफ़ मार्च होता है फिफ्टींथ ऑफ़ आइड माने आधा, आइड्स ऑफ़ मार्च यानी फिफ्टींथ ऑफ़ मार्च, पंद्रह मार्च से आ, सावधान रहना।
तो ये सूथसेयर कहता है। इलेवेंथ क्वेश्चन देखिए, how does Caesar respond to his words of the to the words of the soothsayer. तो सीजर कैसे रेस्पॉन्ड करता है, यानी प्रतिक्रिया करता है, जवाब देता है भविष्यवक्ता के शब्दों का। He dismisses the soothsayer as a mere dreamer. तो सीजर डिसमिस कर देता है, यानी अनदेखा कर देता है, उसको इग्नोर कर देता है भविष्यवक्ता को, ये कहते हुए कि ये केवल स्वप्न दृष्टा है, यानी केवल सपने देखता रहता है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ देखिए, by what arguments does Cassius endeavour to persuade Brutus to join the conspiracy against Caesar. यानी किस तरीके से क्या तर्क देकर कैशियस एंडेवर माने कोशिश करता है टू परसुएड ब्रूटस, ब्रूटस को मनाने की, टू जॉइन द कॉन्स्पिरेसी यानी षड्यंत्र में शामिल होने के लिए अगेंस्ट सीजर, सीजर के खिलाफ। तो इसका जवाब बी होगा, he touches on Brutus love of the country and hatred of tyranny. तो कैशियस क्या करता है, उसकी जो दुखती रग है, यानी उसकी जो स्पेशल खासियत है उसके अंदर, ब्रूटस के अंदर, कि वो देश से प्यार करता है और टिरेनी मतलब होती है तानाशाही, तानाशाही से वो नफरत करता है। तो इन दोनों ही बिंदुओं को वो छूता है, उन्हीं को टच करते हुए वो ब्रूटस को अपने षड्यंत्र में शामिल करता है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, what did Caesar say to Antony when the crown was offered to him. जब क्राउन दिया जा रहा था सीजर को तो उसने एंटनी से क्या की कहा? तो इसका जवाब है B, Caesar thrice refuse the crown. Caesar ने तीन बार क्राउन को रिफ्यूज किया है। उसमें कुछ कहने का जिक्र नहीं है, केवल ये आ, बताया गया है कि तीन बार उसको ऑफर किया गया और तीन बार उसने क्राउन को रिफ्यूज किया, इन मतलब अपने हाथ से अलग कर दिया, हटा दिया। Caesar is a patient of, Julius Caesar एक मरीज है, रोगी है, किस चीज़ का? तो उसको एपिलेप्टिक फिट्स आते हैं, मिर्गी के दौरे पड़ते हैं। तो सही जवाब है B. They are portentous thing unto the climate that they point upon. By whom are these words spoken and what do they refer to? यानी ये जो चीज़ें हो रही हैं ये अपशकुन से भरी हुई हैं और जो होने वाला है उसकी ओर ये इशारा करती हैं। तो ये शब्द किसके द्वारा बोले गए हैं और किस चीज़ को रेफर करते हैं, किससे संबंध है उनका? कैसका रेफरिंग टू स्टॉर्म, यानी जवाब बी है इसका। कैसका रेफर कर रहा है, संदर्भ दे रहा है, इशारा कर रहा है उस स्टॉर्म की तरफ, तूफान की तरफ, थंडर यानी जो बिजली गड़ गड़गड़ाहट हुई है, and the other natural disturbances, और जो दूसरे प्राकृतिक डिस्टर्बेंसेस हुए हैं, जो आंधी तूफान आया है रात को, उसकी तरफ इशारा करते हुए कहता है कि ये अपशकुन है और कुछ बुरा होने वाला है।
फिर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन भी इसी से रिलेटेड है। What is the purpose of the use of portents in Julius Caesar यानी व्हाट इज़ द पर्पज क्या उद्देश्य है ऑफ़ the use यानी प्रयोग का ऑफ़ पोर्टेंट्स पोर्टेंट्स माने ये जो अपशकुन दिखाए गए हैं, आंधी, तूफ़ान, गड़गड़ाहट, चीखें सुनाई दे रही हैं, खून गिर रहा है, ऐसा दिखाया गया है। तो ये जो अपशकुन हैं, इनका क्या उद्देश्य है Julius Caesar में? तो इसका जवाब है B to provide a fitting background to the impending catastrophe in the human world यानी एक फिटिंग माने लायक बैकग्राउंड माने पृष्ठभूमि प्रोवाइड कराना, उपलब्ध कराना टू the impending impending माने होने वाली, जो भविष्य में होने वाली है कैटास्ट्रफी यानी जो मुसीबत आने वाली है, आपदा आने वाली है इन द ह्यूमन वर्ल्ड इंसानी संसार में, यानी Julius Caesar का कत्ल होने वाला है। तो वो जो मुसीबत है उसको दिखाने के लिए पहले अपशकुन दिखाए गए हैं। फिर है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए O he sits high in all people's hearts अरे वो ऊँचा बैठा हुआ है, उसका ही सिट्स हाई माने वो ऊंचाई पर बैठा हुआ है इन ऑल पीपल्स हार्ट्स सभी लोगों के दिलों में। तो who is the speaker of these words ये शब्द किसने बोले हैं? Who is refer to और किसके बारे में बोला जा रहा है? तो जो ऑप्शंस थे वो सारे ही गलत थे। यहाँ जो सही अर्थ जो सही जवाब है इसका Casca referring to Brutus. Casca Brutus के बारे में ये शब्द बोल रहा है कि ब्रूटस को अपने पार्टी में मिलाना, अपने साथ मिलाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम जो करने जा रहे हैं Julius Caesar का मर्डर वो लोगों को रास नहीं आएगा। लेकिन अगर ब्रूटस हमारे साथ होगा तो लोगों को रास आ जाएगा, क्योंकि वो लोगों के दिलों में राज करता है, दिलों पर राज करता है। तो लोग उसके किए को प्रश्न चिन्ह नहीं लगाएँगे, उसके किए पर क्वेश्चन मार्क नहीं लगाएँगे। तो इसलिए कैसका ब्रूटस के बारे में कहता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, इसलिए ध्यान में रखिएगा। सभी इंपॉर्टेंट हैं जितने भी हैं, लेकिन एक बात जो मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि डिटेल्ड स्टडी के बिना आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हल नहीं कर सकते। तो ये सब इंसिडेंट्स आपने पढ़ी हैं, सारे डायलॉग्स आपने पढ़े हैं तो ही कर पाएँगे। फिर देखिए, Brutus wants to kill Julius Caesar because Brutus Julius Caesar को मारना चाहता है क्यों? आ, इसका जवाब B he has in his mind the welfare of the Romans उसके दिमाग में रोमन लोगों की भलाई है है ना? वो तो खैर मारना नहीं चाहता था लेकिन उसको तो कोई आइडिया ही नहीं था इस तरीके का। कैशियस ने एक षड्यंत्र रचा और उसमें जाल में उसको फंसा लिया। तो रोम की भलाई के लिए रोमन लोगों की भलाई के लिए उसने Julius Caesar को मारना स्वीकार कर लिया। फिर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, O Rome I make thee promise अरे रोम, मैं तुमसे वादा करता हूँ if the redress will follow thou receivest thy full petition at the hands of Brutus यानी अगर कोई आ, कंपनसेशन होना है, अगर तुम्हारे साथ कुछ गलत हुआ है रोम, तो तुम्हें पूरा न्याय मिलेगा ब्रूटस के हाथों से। These words are spoken by Brutus. ये शब्द ब्रूटस के द्वारा बोले गए हैं। To whom are these spoken? ये शब्द किस से बोले हैं? ब्रूटस ने बोले हैं, लेकिन किसको बोले हैं? आ, तो इसका जवाब है Brutus reacts to the letter given to him by Lucius. तो ल्यूसियस ने उसको लाके कुछ खत दिए हैं ब्रूटस को, और ब्रूटस जब उन ख़तों को पढ़ता है, लेटर्स को, तो उसके उन ख़तों को पढ़ने के बाद उसका ये रिएक्शन है। यानी ल्यूसियस से भी नहीं बोले हैं, किसी से भी नहीं बोले, उस उन पत्रों में जो लिखा हुआ है कि ब्रूटस जागो, तुम सो रहे हो, रोम पर अत्याचार हो रहा है, रोम पर तानाशाही बढ़ रही है, तो ऐसे जो ख़त हैं उनको पढ़ने के बाद ब्रूटस का ये रिएक्शन है। तो ये जवाब होगा ये। अब देखिए question number twenty. And for Mark Antony think not of him, for he can do not more than Caesar's arm when Caesar's head is off. These words are spoken by Brutus to Cassius. What is the reaction of Cassius? तो जब Julius Caesar को मारने का प्लान बन रहा है तो ब्रूटस कह रहा है कि मार्क एंटनी को <clears throat> आप सीजर की आर्म से ज़्यादा मत समझो, क्योंकि जब सीजर का सिर ही कट जाएगा तो उसकी भुजा, उसकी आर्म कुछ नहीं कर पाएगी। तो आ, उसके बाद कैशियस का क्या रिएक्शन है? Cassius suggest the murder of Antony also. उसके बाद भी कैशियस यही कहता है, इतना सब कुछ सुनने के बाद भी ब्रूटस इतना बोल रहा है उसके बारे में, तो भी कैशियस ये कहता है कि भाई मेरा तो कहना यही है कि एंटनी हमारे लिए ख़तरनाक हो सकता है बाद में, इसलिए उसको भी मार डालो। फिर है question number twenty one, on the point of the murder of Antony whose views prevail in the end. तो जो ऑन the point of यानी जो बिंदु है मर्डर ऑफ एंटनी, एंटनी की हत्या का जो बिंदु है, हुज व्यूज किसके विचार प्रिवेल हावी होते हैं इन the end अंत में। तो अंत में ब्रूटस के जो व्यूज़ हैं वही माने जाते हैं। ब्रूटस ने कहा कि भाई एंटनी को नहीं मारा जाएगा तो उसको नहीं मारा जाता है, तो उसी के व्यूज़ प्रिवेल करते हैं यानी हावी रहते हैं, वही माने जाते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए, on the morning of the Ides of March यानी पंद्रह मार्च की सुबह को Calpurnia ask Caesar not to move out that day. Calpurnia Caesar से कह दिया कि आज यहाँ से घर से बाहर मत जाओ, because क्योंकि जवाब है A, she has seen visions of murder in her dreams that night. उसने उस रात को अपने सपने में दृश्य देखे थे मर्डर के, हत्या के, इसलिए वो कहती है कि आज घर से बाहर मत जाओ।
फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए who persuades Caesar to go to Senate in spite of his wife's ominous dream तो सीजर एक बार को कल्पुर्निया की बात मान भी लेता और उसने मान मान ही चुका था तो उसको फिर से कौन परसुएड करता है, राज़ी करता है सीनेट जाने के लिए? कलपूर्णिया के जो ओमिनस माने अपशकुन से भरे हुए सपने हैं, ड्रीम है, उसके बावजूद। तो डेसियस ब्रूटस है जो उसको मजबूर करता है, जो उसकी खुशामद करता है, उसको तैयार करता है। इसका नाम ज़रूर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आ, सारे ही इम्पोर्टेंट हैं लेकिन कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं ना। आ, फिर देखिए what is the final decision taken by Caesar तो सीजर के द्वारा अंत में क्या निर्णय लिया जाता है? आ, तो जवाब है A he decides to attend the meeting of the Senate तो वो ये निश्चय करता है कि वो सीनेट की मीटिंग को अटेंड करेगा। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखिए name the person who hands over a piece of paper to Caesar while he is approaching the capital तो जब सीजर कैपिटल जा रहा है तो उसे एक कागज़ देता है, कौन देता है? वो आर्टिमिडोरस देता है। लेकिन दुर्भाग्य है सीजर का कि उसको पढ़ता भी नहीं है वो। और क्या कहता है ये अगले क्वेश्चन में देखिए। Question number twenty six what does Caesar do after getting the piece of paper तो वो कागज़ मिलने पर सीजर क्या कहता है? सीजर कहता है he says what touches us ourselves shall be last served यानी आर्टिमिडोरस ये कहता है कि सीजर इस ख़त को पढ़ लो, इस कागज़ में जो लिखा है वो पढ़ लो, क्योंकि ये तुमसे संबंधित है। तो सीजर ये कहता है कि जो हमसे संबंधित है उसको सबसे बाद में पढ़ा जाएगा, है ना? तो ये उसकी भूल रहती है, ये उसकी गलती रहती है, नहीं पढ़ता। आ, शायद सावधान हो जाता, शायद बच जाता, लेकिन आ, जो होना था वो होना था पंद्रह मार्च को। आ, तो वो यही कहता है कि जो हमसे संबंधित है लास्ट में उसको पढ़ा जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए who is the first conspirator to stab Caesar ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। <laughs> आप कहोगे कि मैम हर क्वेश्चन पर कह देती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये सही में वाकई में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आया था। तो आ, कौन सा पहला कॉन्स्पिरेटर है, षड्यंत्रकारी है, जो सबसे पहले सीजर पर वार करता है, Julius Caesar को? तो सबसे पहला वार कैसका करता है, ये ज़रूर याद रखिएगा बच्चों। आ, फिर देखिए question number twenty eight what is the reaction of Caesar when Brutus strikes him ये तो फिर फिर मुझे हंसी आ रही है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि Julius Caesar क्या कहता है। ये तो वैसे बहुत ज़्यादा फेमस भी है कि you to brute, तुम भी शामिल हो। सीजर एकदम चिल्ला पड़ता है। जैसे ये क्या है कि मान लीजिए कोई ऐसा दोस्त है आपका जो आपके पास साथ दगा करता है और जिस पर आपको बहुत भरोसा रहा हो, वो दगा करता है, तो आपका भी यही रिएक्शन होता है कि क्या तुम भी ऐसे निकले, तुम तो ऐसे ना थे, है ना। तो ऐसा कुछ रिएक्शन होता है, you to brute, तुम भी ब्रूट।
Then fall Caesar तो फिर तो सीज़र को मर जाना चाहिए, गिर जाना चाहिए तो ऐसे उसका रिएक्शन रहता है। Uh, फिर देखिए question number twenty nine what does Antony do soon after the murder of Caesar तो सीजर की हत्या के तुरंत बाद एंटनी क्या करता है? uh, तो इसका जवाब है B he sends a proposal of friendship to Brutus वो ब्रूटस के पास uh, दोस्ती का प्रस्ताव भेजता है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए अपॉन what condition यानी किस शर्त पर is Antony allowed Antony को इजाज़त मिलती है, अनुमति मिलती है to speak on the corpse of Caesar Caesar की लाश पर बोलने की। आ, तो इसका जवाब है A that Antony must not blame the conspirators in his speech के अपने भाषण में एंटनी इन षड्यंत्रकारियों पर कोई दोषारोपण नहीं करेगा। फिर question number thirty one who makes objection in allowing Antony to speak कौन ऐतराज़ करता है एंटनी को बोलने की इजाज़त देने पर? तो कैशियस को सख्त ऐतराज़ है और उसका ऐतराज़ सही भी था, उसका शक भी सही था। बहुत ख़तरनाक साबित हुआ एंटनी इन लोगों के लिए। जब उसने मारने का जो सजेशन दिया था ब्रूटस को, वो भी सही था और बाद में फ्यूनरल पर बोलने के लिए ऑब्जेक्शन किया था, ऐतराज़ किया था, वो भी सही था, क्योंकि वही तो फिर से घातक सिद्ध हुआ इनके लिए। तो कैशियस इस मामले में बहुत शातिर है, लेकिन क्या है, ब्रूटस उसकी चलने नहीं देता, सबसे बड़ी समस्या ये है। फिर देखिए how do the Romans react when Brutus has spoken जब ब्रूटस बोल लेता है तो रोमन्स कैसे रिएक्ट करते हैं, कैसे प्रतिक्रिया करते हैं? They support Brutus views वो ब्रूटस के विचारों का समर्थन करते हैं, है ना। जब ब्रूटस बोलता है तो ब्रूटस के साथ होते हैं वो, तो आंसर ए सही है। फिर what happens when Antony speaks to the Romans और जब एंटनी बोलता है रोमन्स के साथ, रोमन्स से <clears throat> जब भाषण देता है तो क्या होता है? फिर देखिए they are convinced by his reasons तो वो उसके तर्कों से सहमत हो जाते हैं, उनको विश्वास हो जाता है। आ, फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखिए what happens soon after Antony's address तो एंटनी के संबोधन के तुरंत बाद क्या होता है? तो जवाब है A the Romans disperse to set fire to the houses of the conspirators यानी रोमन्स भागते हैं, तितर बितर होते हैं और कॉन्स्पिरेटर्स के घरों में आग लगाने के लिए दौड़ पड़ते हैं। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए who is the ill fated person यानी कौन है वो भाग्यहीन बदनसीब इंसान?
Who is killed जिसको मार डाला जाता है बाय the mob भीड़ के द्वारा in place of Cinna the conspirator Cinna जो कि षड्यंत्रकारी है, उसकी जगह भीड़ किसको मार डालती है? तो इसका जवाब है ए सिन्ना the poet. बहुत ही दुखद दृश्य था वो। सिन्ना कवि को मार डालती है। भीड़ तो फिर भीड़ होती है, वो देखती नहीं कुछ भी। भीड़ की साइकोलॉजी पर क्वेश्चन अक्सर डिस्क्रिप्टिव एग्जाम में पूछा जाता है। फिर देखिए question number thirty six, what happens after the wordy battle between Brutus and Cassius? तो ब्रूटस और कैशियस के बीच जो वाक युद्ध होता है, यानी शब्द युद्ध, अल्फाजों की लड़ाई होती है, उसके बाद क्या होता है? बोथ are reconciled, दोनों में समझौता हो जाता है। फिर थर्टी सेवन क्वेश्चन देखिए, why does Cassius decide to kill himself? Cassius अपने मा-, अप, आप को मारने का निर्णय क्यों करता है? He is told by Pindarus that Titinius has been taken prisoner by the enemy. तो पिंडारस उसको बताता है कि टिटनियस को दुश्मन के द्वारा कैद कर लिया गया है, इसलिए कैशियस अपने आप को मार डालता है। How does Cassius kill himself? Cassius अपने आप को कैसे मारता है? आ, उस जवाब सी है, he ask Pindarus to stab him. वो पिंडारस से कहता है कि भाई तुम तलवार मेरे सीने में भोंक दो। फिर question thirty nine, the last of all the Romans, यानी वो आखिरी था, सारे रोमन्स में से आखिरी था। For whom these words have been used and by whom. तो ये शब्द किसके द्वारा प्रयोग किए गए हैं और किसके लिए प्रयोग किए गए हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है सवाल। और जिन लोगों ने पढ़ा नहीं होगा या ध्यान से नहीं पढ़ा होगा ये नाटक, तो वो यहाँ ब्रूटस को लगा के आएँगे, है ना, क्योंकि सुनने में ऐसा लग रहा है जैसे कि ये शब्द ब्रूटस के लिए बोले गए होंगे, लेकिन अभी देखिए ऑप्शंस में ये शब्द ब्रूटस ने ही बोले हैं, किसके लिए? कैशियस के लिए। तो ये ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि सुनने में ऐसा लगता है कि ये ब्रूटस के लिए किसी ने बोले होंगे। फिर question number forty, what does Brutus do when he is finally defeated? तो जब अंत में ब्रूटस हार जाता है तो वो क्या करता है? He runs on his sword to die. वो अपनी तलवार पर दौड़ जाता है मरने के लिए। तो ये इस किताब के क्वेश्चंस हैं, एक और किताब में देखते हैं। इस किताब में कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो सकते हैं, हों, हैं भी जो रिपीट हो रहे होंगे, लेकिन कुछ नए भी हैं। तो रिपीट अगर हो रहे हैं तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके रिवाइज ही हो जाएँगे, पक्के हो जाएँगे। पहला क्वेश्चन देखिए, Shakespeare was born in, Shakespeare का जन्म पंद्रह सौ चौंसठ में हुआ था। शेक्सपियर मैरिड टू, शेक्सपियर ने शादी की एन हाथवे से, आंसर बी है। Who was senior to him by eight years, जो कि आठ साल उससे बड़ी थी। तो ये क्वेश्चन पिछली वाली किताब में नहीं था, नया है। Susanna was the name of Shakespeare daughter, Shakespeare की बेटी का नाम था सुजाना, ये क्वेश्चन भी वहाँ नहीं था। Shakespeare Julius Caesar falls in, Shakespeare का Julius Caesar किस कैटेगरी में आता है? The category of Roman tragedy.
है ना? तो रोमन ट्रेजेडी की कैटेगरी में आता है, यहाँ जवाब सी होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, Julius Caesar belongs to Shakespeare's third period of writing, यानी ये क्वेश्चन वहाँ भी था, थर्ड पीरियड ऑफ राइटिंग, उसके लेखन की जो तीसरा पीरियड है। फिर ये क्वेश्चन देखिए फिर आ गया, लेकिन यहाँ भी ऑप्शंस में 1599 तो नहीं दे रखा। The probable date of composition of the play is सोलह सौ, पंद्रह सौ अठानवे, सोलह सौ एक और सोलह सौ दस। तो अलग अलग किताबों में अलग अलग डेट दे रखी है, कहीं सोलह सौ दे रखी है, कहीं सोलह सौ एक दे रखी है। और मैंने नेट पे कई जगह देखा, वहाँ पंद्रह सौ निन्यानवे दे रखी है। तो आप लोग देख लीजिए, मुझे लगता है पंद्रह सौ निन्यानवे ज़्यादा सही है, लेकिन अब यहाँ ऑप्शंस में तो है ही नहीं। फिर देखिए question number seven, the chief source of the play is, तो जो मुख्य स्रोत है इस नाटक का वो है North's translation of Plutarch's lives, Plutarch's के लाइव्स का ट्रांसलेशन है। फिर है which are the four great tragedies of Shakespeare, तो ये फोर ग्रेट ट्रेजिडीज हैं शेक्सपियर की, इनके नाम याद रखिएगा, हैमलेट, मैकबेथ, ओथेलो, किंग लियर। तो इनमें से तीन तो मैं अपलोड भी कर चुकी हूँ, अभी किंग लियर की बारी है। फिर देखिए Julius Caesar is a victim of, तो Julius Caesar किसका शिकार है? High ambition, destiny, boastful nature, all the right, all are right, यानी इन सभी का शिकार है। उसके अंदर एम्बिशन भी है, डेस्टिनी उसका भाग्य भी खराब है, उस दिन नहीं जाता तो शायद बच जाता, बोस्टफुल नेचर उसकी है ही, शेखी बघाड़ने की उसको आदत है, तो ये सभी सही हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, where did the plotters meet, यानी जो प्लॉटर माने कॉन्स्पिरेटर्स, जो षड्यंत्रकारी हैं, वो कहाँ मिले थे? एट ब्रूटस हाउस, ब्रूटस के घर पर मिले थे। Caesar shall go forth is a statement by, Caesar जाएगा, ये किसका स्टेटमेंट है? खुद सीजर ने ही कहा है, है ना, तो ये डी सही जवाब है। Why did Flavius and Marullus scold the happy crowd celebrating the victory of Caesar, तो जो खुशनुमा भीड़ थी और जो कि Julius Caesar की जीत का जश्न मना रही थी, उसको फ्लेवियस और मेरुलस क्यों डांटते हैं? तो इसमें जो दोनों ए और बी सही हैं। पहला ए है they did not like the rising power of Caesar, Caesar की बढ़ती हुई ताकत उनको पसंद नहीं थी, और दूसरा दे वर अगेंस्ट सीजर, वो सीजर के खिलाफ थे। तो ये दोनों ही जवाब सही हैं, तो इसका यहाँ जवाब डी होगा, बोथ ए एंड बी। फिर देखिए question number thirteen, why did Caesar want Calpurnia to stand in Antony's way, तो ये पहले भी आ चुका है सवाल, आ, क्योंकि because she was childless, यानी उसके बच्चे नहीं थे और अगर एंटनी उसको छू देता तो उसके बच्चे हो जाते, ऐसा उसका विश्वास था, या आप कहिए अंधविश्वास था, सुपरस्टिशन था।
फिर who according to Caesar has a lean and hungry look तो सीजर के अनुसार कौन बड़ा दुबला पतला सा और भूखा सा दिखता है? तो ये विचार सीजर का जो राय है वो कैशियस के बारे में है और ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। Julius Caesar किसके बारे में ऐसा कहता है? कैशियस के बारे में कहता है कि वो देखने में बड़ा दुबला पतला और भुक्खड़ सा दिखता है, भूखा सा। फिर देखिए question number fifteen the fault dear Brutus is not in our stars यानी ब्रूटस प्रिय ब्रूटस हमारे सितारों की गलती नहीं है। But in ourselves that we are underlings ये यहाँ पर थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक्स है। ये हमारी ही गलती है कि हम लोग इतने गिरे हुए हो गए हैं, इस तरीके से नीचे गिर गए हैं तो ये हमारी गलती है। Who is the speaker of the above statement तो ये किसका कथन है? ये कैशियस का कथन है। कैशियस भड़का रहा है सीजर के खिलाफ ब्रूटस को। फिर question number sixteen whose daughter is Portia Portia किसकी बेटी है? वो केटो की बेटी है। फिर question number seventeen she had a special feeling of proud for the for the father why अब यहाँ ये आया है पोर्शिया के लिए, यानी पोर्शिया के अंदर अपने पिता के प्रति बड़ी गर्व की भावना थी। वैसे तो सभी बेटियों को होती है ज़्यादातर बेटियों को होती है अपने पिता पर गर्व, लेकिन यहाँ पोर्शिया को अपने पिता पर गर्व क्यों था? जवाब है C because he was a man of indomitable courage and strength. हालाँकि डी भी हो सकता है because he was her father, उसके पिता थे इसलिए, लेकिन वो बहुत ज़्यादा साहसी और ताकतवर थे, इसलिए इस बात का गर्व था पोर्शिया को। फिर when beggars die there are no comets seen, यानी जब भिखारी मरते हैं तो कोई पुच्छल तारा नहीं दिखाई देता। The heavens themselves blaze for the death of princes, यानी आसमान खुद जलने लगता है जब राजकुमारों की मृत्यु होती है। Who made the statement and to whom, ये कथन किसका है और किससे कहा गया है? कलपूर्णिया ने सीजर से कहा है ये, तो ये जवाब ए है और बहुत इम्पोर्टेंट भी है ये वाला question. Question number nineteen, who saw a terrible dream in the play, नाटक में एक भयानक सपना किसने देखा? कलपूर्णिया ने देखा। Question number twenty, cowards die many times before their death, कायर लोग अपनी मौत से पहले कई बार मरते हैं। The valiant never taste the death but once, लेकिन बहादुर लोग मौत का स्वाद केवल एक बार चखते हैं। Who made this statement and to whom, ये कथन किसने कहा और किससे कहा? Julius Caesar ने कलपूर्णिया से कहा। जवाब सी है। Who is Artemidorus, Artemidorus का जिक्र आया था, लेकिन ये कौन है ये आ, शायद आप भूल गए हों, तो याद रखिए, अ टीचर ऑफ रेटोरिक, तो वो रेटोरिक का एक शिक्षक है। रेटोरिक मतलब बोलने की कला है। फिर Which were the last words of Caesar Caesar के अंतिम शब्द क्या थे? ये ज़रूर याद रखिए। Et tu Brute then fall Caesar है ना? ब्रूटस तुम भी तो फिर सीजर को मर जाना चाहिए। फिर question number twenty three who is Octavius Caesar Octavius Caesar कौन है? इसका जवाब है D both A and B यानी कि the nephew of Julius Caesar Julius Caesar का भतीजा है। One of the triumvirs after the death of Caesar Caesar के मरने के बाद जो ट्रिमवायरेट मरता है बनता है, यानी तीन शासक बनते हैं, उनमें से एक है। फिर who were the other two triumvirs तो जो तीन शासक बनते हैं ट्रिमवायरेट जो बनता है, उसमें से के दो लोग कौन थे? एंटनी और लेपिडस। तो ये ज़रूर याद रखिएगा कि जो ट्रिमवायरेट्स हैं, उनमें एंटनी, लेपिडस और ऑक्टेवियस सीजर, ये तीनों मिलके शासक बनते हैं रोम के। फिर how did Portia die Portia की मृत्यु कैसे हुई? इसका जवाब है A by swallowing some burning coals यानी जलता हुआ कोयला उसने निगल लिया था और उससे उसकी मृत्यु हुई। फिर question number twenty six who according to Mark Antony was the noblest Roman of them all यानी उनमें से सबसे ज़्यादा महानतम रोमन कौन था मार्क एंटनी के अनुसार? वो ब्रूटस है। ज़रूर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। Who is Strato Strato कौन है? ब्रूटस का सर्वेंट है, नौकर है। Who made the funeral speech first तो पहले भाषण किसने दिया सीजर की मौत के बाद? तो पहला भाषण ब्रूटस ने दिया। Danger knows full well that Caesar is more dangerous than he who the two lions littered in one day. यानी ये सीजर का कथन है कि ख़तरे को मालूम है कि कौन ज़्यादा ख़तरनाक है, सीजर उससे ज़्यादा ख़तरनाक है और ख़तरा और मैं दो शेर हैं जो एक साथ पैदा हुए, मैं बड़ा हूँ और वो छोटा। तो इस तरीके की शेखी बघाड़ने की आदत है Julius Caesar को। तो ये Julius Caesar का ही कथन है और देखिए तो यानी ये कथन किसने किससे कहा? तो सीजर ने कलपूर्णिया से कहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, सीजर लव्ड, सीजर को प्रिय था, किस चीज़ से प्यार था? फ्लैटरी, बोस्टिंग, दोनों ही चीज़ें उसको पसंद थी, तो इसका जवाब होगा सी, यानी चापलूसी भी पसंद थी और अपनी शेखी मारना भी पसंद था। Question thirty one, who was the first person addressed by Flavius? तो फ्लेवियस और मेरुलस डांटते ना, शुरुआत का जो पहला सीन है, तो सबसे पहले किस व्यक्ति को एड्रेस किया था? तो यहाँ जो ऑप्शंस दे रखे हैं इनमें से नन ऑफ these सही है, क्योंकि सबसे पहला जिस व्यक्ति से पूछा था कि भाई क्या काम करते हो तुम, तो वो कहता है कि मैं कारपेंटर हूँ। तो इसका सही जवाब कारपेंटर है। अगर इन, इन तीनों में से होता ऑप्शन तो कारपेंटर पे हम टिक लगाते, लेकिन क्योंकि है नहीं तो हम नन ऑफ these पे लगाएँगे। याद रखिएगा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, सवाल तो सारे ही <laughs> इंपॉर्टेंट होते हैं। आगे देखिए, Antony's speech proves him, Antony का जो भाषण है वो उसको क्या साबित करता है? तो यहाँ जो तीन ऑप्शन है ये तीनों ही सही हैं, इसलिए यहाँ डी आएगा। A better political thinker than Brutus, Brutus से बेहतर राजनीतिक चिंतक है वो।
फिर a better orator than Brutus, Brutus से बेहतर वक्ता है, ऑरेटर माने बोलने वाला, वक्ता, भाषण देने वाला। और तीसरा, as a person who knows mob psychology, एक ऐसा व्यक्ति जो कि भीड़ की साइकोलॉजी को जानता है, भीड़ के मनोविज्ञान को जानता है। तो ये जितने भी अच्छे वक्ता होते हैं वो सब भीड़ के मनोविज्ञान को जानते हैं, वो जानना बहुत ज़रूरी होता है एक अच्छा नेता बनने के लिए। तो ये सारी क्वालिटीज एंटनी के पास हैं, तो हमारा जवाब होगा डी। फिर देखिए question number thirty three, who misinterprets the dream of Calpurnia. Calpurnia के सपने को गलत तरीके से इंटरप्रेट कौन करता है? तो वो डेसियस ब्रूटस उसको मिस इंटरप्रेट करता है कि ये जो कल्पुर्निया ने सपना देखा है ये तो अच्छा सपना है और लोग तुमसे प्रेरणा प्राप्त करेंगे, तुमसे रोम को नया जीवन मिलेगा, ये मतलब है कल्पुर्निया के सपने का। तो इस तरीके से डेसियस उसको मिस इंटरप्रेट करता है। फिर question number thirty four, what does Caesar say to Antony और on the occasion of the feast of Lupercalia. तो ये और नहीं होगा, ऑन होगा। uh, तो सीजर क्या कहता है एंटनी से? तो ये तो आपको मालूम ही है, he asks Antony to touch Calpurnia. वो uh, कहता है एंटनी से कि भैया कल्पुर्निया को छू लेना जिससे उसके बच्चे हो जाएं। फिर है what does the soothsayer say to Caesar. भविष्यवक्ता सीजर से क्या कहता है? Beware of Ides of March, इससे भी आप परिचित हैं। Caesar is a patient of, Caesar किस चीज का मरीज है ये आ चुका है और याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एपिलेप्सी, उसे मिर्गी के दौरे पड़ते हैं। फिर Brutus wanted to kill Julius Caesar because, Brutus Julius Caesar को क्यों मारना चाहता था? हालांकि वो मारना नहीं चाहता था लेकिन षड्यंत्र में शामिल हुआ, क्या सोचकर? He has in his mind the welfare of Romans, तो रोमन लोगों की भलाई के लिए, रोमन लोगों की भलाई उसके दिमाग में है इसलिए मारना चाहता था। Who persuade Caesar to go to senate, कौन राजी करता है सीजर को सीनेट जाने के लिए? तो डेसियस ब्रूटस राजी करता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। Question number thirty nine, who was the first conspirator to stab Caesar. पहले ही मैं बता चुकी हूँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, कैस्का ने पहला वार किया था। Who objected at Antony's speech, Antony को भाषण देने पर किसने एतराज किया? वो कैशियस ने किया था। फिर फोर्टी वन क्वेश्चन देखिए, how do the Romans react when Brutus has spoken. Brutus जब बोलता है तो रोमन्स का रिएक्शन क्या होता है? They supported Brutus views, वो ब्रूटस के विचारों को सपोर्ट करते हैं, सहमत होते हैं। How does Cassius kill himself, Cassius ने अपने आप को कैसे मारा? He asked Pindarus to stab him, उसने पिंडारस से कहा कि भाई मेरे सीने में छुरा भोंक दो। सीजर now be <coughs> scissor अब शांत हो जाओ। हुज स्टेटमेंट is this, ये ब्रूटस का स्टेटमेंट है, इंपॉर्टेंट uh, है।
फिर by what trick did Cassius turn Brutus against Caesar किस चाल से ब्रूटस को सीजर के खिलाफ किया था कैशियस ने? तो इसका जवाब बोथ ए एंड बी है। By sending appeals to Brutus against Caesar यानी ब्रूटस के पास अपील भेजी सीजर के खिलाफ and by dropping letters in the house घर में खत डालकर। ये लेटर्स की स्पेलिंग यहाँ पर गलत है। फिर question number forty five why did Cassius doubt that Caesar may not go to the capital next morning Cassius को ये शक क्यों था कि कैपिटल नहीं जाएगा सीजर अगले सुबह? तो इसका जवाब है C because he had grown superstitious of late क्योंकि उसका मानना था कि वो हाल ही में बड़ा सुपरस्टिशियस हो गया है, यानी अंधविश्वासी हो गया है। फिर question forty six whom had Caesar sent for before his murder तो अपने मर्डर से पहले सीजर ने किसको बुला रखा था? तो ऑक्टेवियस सीजर अपने भतीजे को बुलाया हुआ था, वो रास्ते में ही था, आ रहा था। <clears throat> फिर who was Cicero Cicero कौन था? तो इसका जवाब बोथ ए एंड बी है। आ, पहला he was one of the senators तो वो एक सीनेटर था और दूसरा he was on the side of Caesar वो सीजर की सीजर के पक्ष में था तो ए और बी दोनों सही हैं। कंफ्यूज मत कर जाइएगा वो कॉन्स्पिरेटर्स की साइड में नहीं था। जैसे ये जो सी ऑप्शन दे रखा है he was on the side of conspirators तो कॉन्स्पिरेटर्स में सिसरो शामिल नहीं है है ना, याद रखिएगा। क्योंकि बहुत सारे कॉन्स्पिरेटर्स हैं तो कभी कभी बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं कि सिसरो में ही उन्हीं में शामिल है क्या तो वो उनमें शामिल नहीं है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए why did Lucilius declare himself to be Brutus on the battlefield तो युद्ध के मैदान में ल्यूसिलियस ने अपने आप को ब्रूटस डिक्लेयर क्यों किया था? इसका जवाब है to divert everybody's attention from Brutus यानी हर किसी का ध्यान ब्रूटस से अलग हटे इसके लिए उसने आ, कहा था कि मैं ही ब्रूटस हूँ। फिर who were tribunes tribunes कौन थे? They were the leaders of democracy वो डेमोक्रेसी के नेता थे। फिर what was Lupercalia Lupercalia क्या था? The most ancient of Roman festivals Rome के प्राचीन त्योहारों में से एक था। Uh, फिर क्वेश्चन देखिए fifty one what is Ides of March Ides of March क्या है? Fifteenth day of March March का पंद्रहवा दिन आइड्स ऑफ़ मार्च कहलाता है। फिर देखिए who was the last of all the Romans Romans में से आखिरी कौन था? वो कैशियस था, याद रखिएगा। Who was Cato Cato कौन था? फादर टू पोर्शिया पोर्शिया का पिता था। आ, फिर but win the noble Brutus to our party यानी महान ब्रूटस को अपनी पार्टी में मिला लो। ये जो डायलॉग है कहाँ आता है? एक्ट फ़र्स्ट सीन थर्ड में आता है। फिर है name of the person who hands over a piece of paper to Caesar. उस व्यक्ति का नाम जो एक कागज़ का टुकड़ा सीजर को देता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले भी आया था। आर्टिमिडोरस उसका नाम है। And for Mark Antony think not of him for he can do not more than Caesar's arm. तो ये पहले भी आ चुका है कि मार्क एंटनी सीजर की बाह से ज़्यादा कुछ नहीं है। जब सीजर का सिर ही कट जाएगा तो उसकी बाह क्या कर लेगी, ये ब्रूटस कहता है कैशियस से। फिर as Caesar pass by who address Caesar by a prophecy. जब सीजर गुजर रहा है तो कौन भविष्यवाणी करता है उसके बारे में, तो सूथसेयर, एक भविष्यवक्ता भविष्यवाणी करता है। क्वेश्चन नंबर 58 देखिए, where does the first scene of Julius Caesar take place और आना चाहिए था कि Julius Caesar का पहला सीन कहाँ होता है, वो रोमन स्ट्रीट में है, गली में है। Who gave the funeral speech first, तो पहला फ्यूनरल स्पीच ब्रूटस ने दिया था। फिर है what was the effect of the funeral speech on the mob. यहाँ पर uh, थोड़ा सा uh, कुछ मिसिंग है तो मैंने यहाँ पर ऑफ एंटनी और कर दिया है। What was the effect यानी क्या प्रभाव था ऑफ the funeral speech, यानी जो फ्यूनरल भाषण दिया गया था, शव यात्रा के समय भाषण दिया गया था, ऑफ एंटनी और आना चाहिए, ऑन the mob भीड़ पर। तो भीड़ पर जो इसका प्रभाव था, it turned in favour of Brutus conspirators, it turned against the conspirators. तो इसका जवाब होगा B, it turned against the conspirators, यानी जब एंटनी ने भाषण दिया तो भीड़ कॉन्स्पिरेटर्स के खिलाफ हो गई, है ना। तो मैं बी पर मार्क कर दे रही हूँ, ये इसका सही जवाब बी होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस हुए इस बुक से, साठ क्वेश्चन ये हैं और पिछली वाली बुक में चालीस थे, तो हंड्रेड क्वेश्चंस तो ये हो गए। और ये है एक और तीसरी किताब, इसमें करीब हंड्रेड क्वेश्चंस हैं, तो टोटल मिला के आपके पास टू हंड्रेड क्वेश्चंस हो जाएँगे। हालाँकि कुछ क्वेश्चंस रिपीट होंगे लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और देखो इतनी देर में मुझे कोई पेंसिल उठा ले गया बच्चा। <laughs> चलिए ये क्वेश्चन देखिए पहला, William Shakespeare was born in, तो ये आपको मालूम है 1564। Shakespeare was a renowned dramatist. Shakespeare belong to sixteen century. और question number four, Shakespeare died in 1616। फिर question number fifth, Shakespeare dramatic career extends over a period of, यानी शेक्सपियर का जो ड्रामेटिक कैरियर है वो कितने साल का है, तो वो लगभग 20 साल का है, तो यहाँ पे जवाब बी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, Shakespeare followed blank space in his conception of tragedy. तो शेक्सपियर का जो कंसेप्शन है ट्रेजेडी की विचारधारा है, जो सिद्धांत हैं, उसमें किसको फॉलो किया है, तो एक हद तक उसने एरिस्टोटल को फॉलो किया है। जब आप एरिस्टोटल की पोइटिक्स पढ़ेंगे तो उसमें ट्रेजेडी के बारे में एक लंबा डिस्कशन है, मैंने अपलोड भी किया हुआ है, पूरा ट्वेंटी चैप्टर्स अपलोड किए हुए हैं। तो जो कंसेप्ट एरिस्टोटल ने दिया है वो काफ़ी हद तक, पूरा तो नहीं फॉलो किया है लेकिन काफ़ी हद तक फॉलो किया है।
फिर है put the odd man out यानी ये जो चार लोगों के नाम हैं, इनमें से ऑड कौन है? तो एस्कैलस, सोफोक्लीज और यूरिपिडीज, ये तीनों ग्रीक ड्रामेटिस्ट हैं, लेकिन शेक्सपियर एक इंग्लिश ड्रामेटिस्ट है तो ये ऑड है। शेक्सपियर्स हीरोज are, Shakespeare के जो हीरो होते हैं वो किस तरीके के होते हैं? डाउन ट्रोडन, दबे कुचले लोग, कॉमन मैन, सामान्य लोग, कल्प्रिट्स, अपराधी, तो इनमें से कोई नहीं होते, इस तरीके के लोग नहीं हैं। एक्सेप्शनल इंडिविजुअल होते हैं, जाने माने लोग होते हैं, ख़ास लोग होते हैं, है ना। कोई राजा है, कोई राजकुमार है, कोई आर्मी जनरल है, तो इस तरीके के ख़ास लोग होते हैं। तो यहाँ हमारा जवाब होगा ए। फिर question number nine, what is Shakespeare's belief? Shakespeare का विश्वास क्या है? आ, तो यहाँ जो दे रखे हैं सिद्धांत, destiny is character, destiny is wealth, character is wealth, तो ये नहीं है। Character is destiny. Character is destiny का मतलब क्या है कि जो आपका चरित्र है वही आपके भाग्य का निर्माण करता है। अब जैसे कि आप सारी इन ट्रेजिडीज़ को लीजिए, ये ट्रेजिडीज़ अवॉइड की जा सकती थी। जैसे ओथेलो की ट्रेजिडी है तो ओथेलो इयागो की बातों पर अंधा होकर विश्वास ना करता, है ना, थोड़ा सा कंफर्म कर लेता तो अवॉइड कर सकता था। वो अपनी बीवी का मर्डर करने से पहले एक बार पक्का तो कर लेता कि उसकी बीवी का अफेयर है भी कि नहीं। आ, वैसे ही हेमलेट है, हेमलेट ये ना सोचता कि मेरा चाचा प्रार्थना कर रहा है और मैं इसको अभी ना मारूं, उसी वक्त मार डालता तो खुद मरने से बच जाता, है ना। तो ये इसी तरीके से ये उनके जो खुद के चरित्र हैं, मैकबेथ है, मैकबेथ ना मारता डंकन को, है ना, अच्छा खासा आर्मी जनरल था और अच्छी खासी पोजीशन थी उसकी, डंकन उसको इतना प्यार करता था और उसने डंकन को ही मार डाला, तो उसका चरित्र इस तरीके का था। तो जो उनके भाग्य बना बाद में, जो उनकी लाइफ हुई, जो उनका भाग्य है, वो उनके चरित्र का नतीजा है। तो ये शेक्सपियर का बिलीफ है। चारों ट्रेजिडीज में आप देखेंगे, ऐसे ही किंग लियर का है, उसने अपनी छोटी बेटी पर शक किया क्योंकि उसने सच बोला, उसके अंदर बनावट नहीं थी। जैसे बाकी गोनरिल और रीगन जो उसकी बड़ी बेटियां थीं वो बहुत शातिर थीं, उन्होंने झूठ बोला कि हम आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, सारी दुनिया से ज़्यादा प्यार करते हैं, और उनकी बातों में आ गया किंग लियर, और छोटी बेटी ने सच बोला तो उसी को दंडित कर दिया। तो इन लोगों के चरित्र ऐसे हैं। आ, लेकिन ये जो डेस्टिनीज कैरेक्टर, ये ग्रीक ट्रेजिडीज है। इडिपस रेक्स जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ आप देखेंगे कि उसके भाग्य में ही लिखा हुआ था कि वो इस तरीके से अपने पिता का मर्डर करेगा और माँ से शादी करेगा, वो उसका भाग्य था, उसके मतलब जन्म के समय ही ये भविष्यवाणी हो गई थी। तो वहाँ भाग्य है जिसको चरित्र जो पात्र है, हीरो है, चाहे भी तो नहीं बदल सकता, है ना। वो वहाँ से भाग भी आया, जो उसके पाल, जिन माता पिता ने उसको पाला था उनको छोड़ के भी भाग आया जब उसने ये भविष्यवाणी सुनी कि भाई तुम ऐसा करोगे। लेकिन भाग्य में लिखा था तो वो उसको नहीं बदल पाया। लेकिन जो शेक्सपियर के हीरोज़ हैं वो अपना भाग्य बदल सकते थे। तो <clears throat> लंबा डिस्कशन कभी कभी मेरा हो जाता है, आप लोगों को कुछ लोगों को बुरा लगता है, लेकिन मेरा मानना यह है कि आपको पता होना चाहिए कि इन सिद्धांतों का मतलब क्या है और ये आपके काम आते हैं। चलिए टेंथ क्वेश्चन देखते हैं। शेक्सपियर वॉज बॉर्न ऑन, तो ये आप पहले देख चुके हैं, पहले आपने साल देखा था, ये डेट दी हुई है twenty third April fifteen sixty four. फिर Shakespeare on the whole wrote, यानी कुल मिलाकर शेक्सपियर ने थर्टी सेवन प्लेज लिखे हैं, हालाँकि कई जगह थर्टी नाइन प्लेज भी दे रखे हैं, कहीं थर्टी एट भी दे रखे हैं, लेकिन यहाँ जो ऑप्शंस हैं उनमें से थर्टी सेवन सही है। How many sonnets were written by Shakespeare? Shakespeare ने 154 सोनेट्स लिखी हैं, हालाँकि दो और हैं लेकिन कलेक्शन में 154 ही हैं, तो 154 ही सही जवाब है। शेक्सपियर डाइड ऑन, शेक्सपियर की मृत्यु कब हुई? ट्वेंटी थर्ड अप्रैल सिक्सटीन सिक्सटीन, तेईस अप्रैल सोलह सौ सोलह को, यानी जन्म भी तेईस अप्रैल को और मृत्यु भी तेईस अप्रैल को। फिर है put the odd one out, ये जो चार ऑप्शन है इनमें से ऑड को आउट करना है, as you like it, Macbeth, Othello, Julius Caesar. तो एज you like it एक कॉमेडी है और बाकी ये तीनों ट्रेजिडीज हैं। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, which one of the following is written by Shakespeare, इनमें से कौन सा शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है? तो ये तीनों ही शेक्सपियर की रचनाएँ हैं, Pericles, Cymbeline, Troilus and Cressida. तो सही जवाब ऑल ऑफ these होगा। Shakespeare tragedy is mainly a story of, Shakespeare की जो ट्रेजेडी होती है वो मुख्यतः कहानी किसकी होती है? एक परिवार की नहीं होती, देश की नहीं होती है, सोसाइटी की नहीं होती, वो एक व्यक्ति की कहानी होती है, है ना। तो एक ही व्यक्ति वहाँ पर खास होता है, तो यहाँ सही जवाब हमारा क्या होगा? बी। फिर देखिए seventeenth question, Shakespeare heroes have a tragic flaw. Shakespeare के जो हीरोज हैं उनमें एक ट्रेजिक फ्लॉ होता है, एक मतलब कमी होती है उनके चरित्र में जिसकी वजह से उनका डाउनफॉल होता है, तो उसको क्या कहा जाता है? हेमर्टिया कहा जाता है। कुछ लोग हेमर्शिया भी बोलते हैं, लेकिन हेमर्टिया सही शब्द है, मतलब स्पेलिंग वही है, प्रोनाउंसिएशन थोड़ा अलग कर देते हैं लोग। Character is destiny is justified by, यानी जो चरित्र है वही आपका भाग्य है, जैसे आप हैं वैसा ही आपका भाग्य बनेगा। तो ये किसके द्वारा जस्टिफाई किया गया है? शेक्सपियर के द्वारा जस्टिफाई किया गया है। अभी जैसा मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया कि किस तरीके से जो कैरेक्टर है वो उनका भाग्य निर्धारण करता है।
फिर देखिए question number 19, soul of the age the applause delight, who said this of Shakespeare. तो शेक्सपियर के बारे में ये किसने कहा है कि तुम अपने युग की आत्मा थे? तो ये बात जॉनसन ने कही है। Question number 20, dramatic irony is a device having. Dramatic irony एक ऐसी डिवाइस है, लिटरेरी डिवाइस है जिसमें डबल मीनिंग होता है, है ना, कैरेक्टर कुछ कह रहा होता है लेकिन वास्तविकता कुछ होती है, जो कि बहुत अच्छे अर्थों में आपको यहाँ देखने को मिलती है। कई एग्जाम्पल्स हैं जिसमें सबसे ज़्यादा जो मुझे पसंद है एग्जाम्पल वो लेडी मैकबेथ का है, जब वो अपने हाथ धोने को कहती है मैकबेथ से कि चलो आओ हमारे हाथों पर खून लगा है, इसको धो लेते हैं, और इस खून को धुलते ही थोड़े से पानी ने हमारा गिल्ट साफ कर दिया, यानी मर्डर करना कितना आसान है। तो ये जो उसकी बातें हैं ये बहुत ज़्यादा आयरनिकल हैं। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, सोलिलोकी मीन्स, सोलिलोकी का मतलब होता है सेल्फ टॉकिंग, जब अपने आप से व्यक्ति बात कर रहा होता है। Twenty two question, why does Shakespearean hero suffer, यानी शेक्सपियरियन हीरो सफर क्यों करता है? बिकॉज ऑफ इनहेरेंट फ्लॉ, मतलब कि उसके चरित्र में कोई ना कोई एक ऐसी कमी होती है, सारी बहुत सारी क्वालिटीज हैं उसके अंदर, लेकिन कोई एक कमी ऐसी होती है जिसकी वजह से वो कष्ट उठाता है और उसका डाउनफॉल होता है, उसका पतन होता है। फिर ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन देखिए, tragedy is an imitation of actions. ये जो डेफिनेशन है एरिस्टोटल ने दी है, tragedy is an imitation of an action that is serious, complete and of a certain magnitude. काफ़ी बड़ी डेफिनेशन है, मैं एमए वाले बच्चों को रटवाती हूँ और आप लोग अगर एमए के स्टूडेंट हैं तो रट लीजिएगा। फिर देखिए question number twenty four, Flavius and Marullus are. तो फ्लेवियस और मेरुलस जो इस ड्रामा में हैं Julius Caesar में, वो ट्रिब्यून्स हैं, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, Julius Caesar defeated. Julius Caesar ने किसको हराया था? पोम्पी को हराया था। तो पहले सीन में जो लोग खुशी मना रहे हैं, उसकी जीत की खुशी मना रहे हैं, वो पोम्पी को हरा के आया है और वो ये बात फ्लेवियस मेरुलस को बिल्कुल रास नहीं आती है। Question number twenty six, Calpurnia is wife of. Calpurnia किसकी पत्नी है? Julius Caesar की पत्नी है। Portia is wife of, Portia किसकी पत्नी है? ब्रूटस की पत्नी है। सिर्फ दो ही फीमेल कैरेक्टर्स हैं पूरे ड्रामा में, कल्पुर्निया और पोर्शिया, तो इनको याद रखिएगा। फिर who is Artemidorus? Artemidorus कौन है? एक सोफिस्ट है, आ, ये मतलब एक टीचर है, जहाँ जब आपने कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन पढ़ा था तो वो एक रेटोरिक का टीचर है और यहाँ जो ऑप्शंस हैं उनमें सफिस्ट सही आंसर है। फिर ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, आइट्स ऑफ मार्च का मतलब क्या होता है? आइट्स ऑफ मार्च का मतलब पंद्रह मार्च होता है। आ, ये भी बहुत बार आता है question. Who is standing in the way of Antony in the holy race? जब एंटनी पवित्र रेस में, पवित्र दौड़ में भाग ले रहा है तो उसके रास्ते में कौन खड़ा है? कलपूर्णिया खड़ी है। फिर Julius Caesar the play came out in the year, ये बड़ा भैया क्वेश्चन आता है, जरूर आता है, और लेकिन आंसर इसका हमेशा कंफ्यूजिंग होता है। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया, तीन बुक्स में से मैं आपको क्वेश्चंस करा रही हूँ, तीनों में ये क्वेश्चन जरूर है कि ये प्ले कब आया। तो सभी जगह इंटरनेट पर जो डेट दे रखी है वो 1599 दे रखी है, लेकिन बुक में कहीं भी, तीनों बुक्स में आपने देखा कहीं भी 1599 नहीं दे रखा, कहीं 1600 दे रखा है, कहीं 1601 दे रखा है। तो अब यहाँ जो नियरेस्ट डेट है वो 1601 है, तो हम इसी को मार्क करेंगे। फिर देखिए the source of Julius Caesar is from, तो Julius Caesar का सोर्स क्या है, कहाँ से लिया गया है? प्लूटार्क से लिया गया है। Birth of Julius Caesar is believed in, तो 100 बीसी, 100 बीसी के आसपास उसका जन्म माना जाता है। Julius Caesar opens with a street scene, तो Julius Caesar जहाँ खुलता है एक गली का दृश्य है, कहाँ की गली है? रोम की गली है। Julius Caesar is murdered in, Julius Caesar का murder act third scene first में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 36, the last act the play is filled by the battle of, यानी थोड़ा सा सेंटेंस गड़बड़ है ये कि जो लास्ट एक्ट है इस ड्रामा का वो युद्ध का है, और वो युद्ध कहाँ पे होता है? फिलिप्पी में होता है। फिर who dreamed of Caesar's murder, Caesar की हत्या का सपना किसने देखा था? कल्पूर्णिया ने देखा था, उसी की पत्नी ने। Who interpreted the dream of Calpurnia as a dream of favour, तो किसने व्याख्या की कि जो कल्पूर्णिया का सपना है बड़ा अच्छा सपना है, तो ये डेसियस ब्रूटस ने ये इसकी व्याख्या की थी। क्वेश्चन नंबर देखिए 39, Caesar was killed in, Caesar की हत्या कहाँ पर हुई थी? सीनेट हाउस में हुई थी। Question number 40, Portia was the daughter of, Portia किसकी बेटी थी? केटो की बेटी थी। ब्रूटस इज, ब्रूटस है एन आइडियलिस्ट, एक आदर्शवादी है, यानी उसको वो क्या है कि जो कुछ है सब कुछ अच्छा होना चाहिए, है ना। आदर्शवादी होने की वजह से ही वो इस षड्यंत्र का एक भाग बना, है ना। उसको कैशियस ने कन्विंस कर लिया कि भैया ये जो Julius Caesar है बड़ा एम्बिशियस है, तानाशाह बनने वाला है, रोम के लोगों की भलाई इसी बात में है कि इसका मर्डर कर दिया जाए, तो अपनी इस आइडियलिज्म की वजह से वो इसमें शामिल हुआ। तो सही जवाब इसका है एन आइडियलिस्ट। फिर है who was the first to stab Caesar, ये मैंने कई बार आपको बता दिया, <coughs> बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। कैस्का ने सबसे पहला वार किया था सीजर पर। Who stepped last, अंतिम वार किसने किया था? वो ब्रूटस ने किया था, तभी तो वो बोला था you to brute. अगला क्वेश्चन देखिए, who uttered these words you too Brute, किसने कहा था? Julius Caesar ने कहा जब ब्रूटस को वार करते हुए देखा। फिर question number 45, whose conspiracy was this, ये षड्यंत्र किसका था पूरा? तो ये कैशियस का षड्यंत्र था। Question number 46, who lie low in Caesar's knee, यानी सीजर के घुटनों पर मतलब नीचे कौन बैठा हुआ था? मेटेलस सिम्बर बैठा हुआ था। फिर Brutus is bosom friend of, यानी ब्रूटस घनिष्ठ मित्र है किसका? Julius Caesar का। Which scene is known as murder scene in the play Julius Caesar, तो यहाँ uh, जो मर्डर सीन है Julius Caesar का वो एक्ट थर्ड सीन फर्स्ट है।
फिर देखिए act fourth scene second of Julius Caesar is called as तो जो एक्ट फोर्थ सीन सेकंड है उसको क्वेरल सीन कहा जाता है है ना। और ये जो झगड़ा है ब्रूटस और कैशियस का झगड़ा शुरू होता है यहाँ एक्ट फोर्थ सीन सेकंड में। वो कहता है कि तुमने मेरे साथ बहुत गलत किया है, तो ब्रूटस उससे कहता है कि यहाँ पर आर्मी के सामने ये बातचीत मत करो, झगड़ो मत, हमारी आर्मी का मोराल डाउन होगा, तो हम चल के टेंट में बात करते हैं, मेरे टेंट में चलो, वहाँ जाके अपने झगड़े शांत कर लेंगे। तो ये जब वो कहता है तो ये वाला सीन यहाँ ख़त्म हो जाता है, एक्ट फोर्थ सीन सेकंड। अब जो सीन थर्ड है उसमें भी शुरुआत में तो इन लोगों में एक दूसरे से शिकवा शिकायत करते हैं, तो सीन थर्ड में भी इनका ये क्वेरल चालू रहता है, लेकिन रिकनसाइल हो जाता है, दोनों में समझौता हो जाता है, यानी गिले शिकवे दूर हो जाते हैं बाद में। तो मेनली जो क्वेरल सीन कहा जाएगा वो सेकंड सीन को ही कहा जाएगा एक्ट फोर्थ के। फिर who accuses Cassius as an itching palm, तो कौन दोष लगाता है कैशियस पर कि भाई तुम्हारी इचिंग पाम है, तुम्हारी हथेली खुजाती रहती है, हथेली खुजाने का मतलब है तुम रिश्वत लेते हो, तो कौन आरोप लगाता है? ब्रूटस ही ये आरोप लगाता है। तो सही जवाब हमारा होगा सी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who persuades Brutus against Caesar, यानी ब्रूटस को कौन मनाता है सीजर के खिलाफ? तो कैशियस मनाता है। Whose brother is exiled by Caesar, Caesar के द्वारा किसके भाई को देश निकाला दिया गया है? तो मेटेलस सिम्बर के भाई को सीजर ने देश निकाला दिया है। सही जवाब ए होगा। काफी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी, आ, पहले नहीं आया किसी भी बुक में। फिर question number 53, Antony is a, तो एंटनी एक गुड ऑरेटर है। ऑरेटर का मतलब होता है बोलने वाला, वक्ता, अच्छा भाषण देने वाला। फिर क्वेश्चन नंबर 54 देखिए, Caesar is offered the crown, Caesar को क्राउन ऑफर किया जाता है थ्री टाइम्स, तो ये भी याद रखिएगा, थ्राइस यानी थ्री टाइम्स, तीन बार उसको ऑफर किया जाता है, तीनों बार वो इनकार कर देता है। Brutus spoke at funeral in prose, हाँ ये बड़ा जबरदस्त सवाल है, ये कई बार कंपटीशन में भी आया कि ब्रूटस ने जो अपना स्पीच दिया था वो प्रोज में दिया था और एंटनी ने अपना जो स्पीच दिया था वो पोइट्री में दिया था, है ना। तो पोइट्री का जो इफेक्ट होता है वो ज़्यादा होता है प्रोज से। आपसे कोई, जैसे आप फिल्म देखते हैं तो उसमें सारे डायलॉग्स प्रोज में होते हैं, लेकिन जो गाने होते हैं वो पोइट्री में होते हैं, तो गाने अक्सर आपको याद रह जाते हैं, डायलॉग्स आप भूल जाते हैं लेकिन गाने याद रहते हैं, क्योंकि म्यूजिक का इफेक्ट ज़्यादा होता है, पोइट्री ज़्यादा इफेक्टिव होती है, तो इसलिए और एंटनी का स्पीच ज़्यादा इफेक्टिव था। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है कि ब्रूटस के स्पीच से एंटनी का स्पीच ज़्यादा इफेक्टिव क्यों रहा। ब्रूटस का के स्पीच का प्रभाव खत्म हो गया जब एंटनी बोला, तो उसका एक वजह यह भी थी कि वो पोइट्री में बोला था, है ना। तो जो क्वेश्चन नंबर 55 है इसका जवाब होगा प्रोज। और who spoke in verse in the funeral of Julius Caesar, तो Julius Caesar की शव यात्रा में वर्स में यानी कविता में कौन बोला था? काव्य में एंटनी बोला था। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी।
अब मैं क्या करूँ, आप कहेंगे मैम हर सवाल पर बोल देती हैं, लेकिन वाकई में ये सवाल आते हैं एग्जाम में। द रोमन मॉब is, जो रोम की भीड़ है वो कैसी है? फुलिश है, बेवकूफ़ है। मॉब ऐसी ही होती है, किसी के भी बहकावे में आ जाती है। मैंने कई बार आपके साथ डिस्कस भी किया है कि अकेला व्यक्ति कोई भी हिंदू मुसलमान को नहीं मारता, अक्सर नहीं मारते, या कोई भी मुसलमान जो सब्जी बेचने वाला है या कामगार है वो नहीं मारेगा। लेकिन जब वो भीड़ की शक्ल में होते हैं तब ये सारे सांप्रदायिक दंगे होते हैं, और भीड़ को भी भड़काया जब जाता है तब वो सांप्रदायिक दंगों की शक्ल लेता है। तो मॉब कहीं की भी हो, भीड़ कहीं की भी हो, वो फुलिश हो जाती है, वो अपना दिमाग खो बैठती है जब उसको भड़काया जाता है लोगों के द्वारा। फिर देखिए the ghost of Caesar appears in, जो सीजर का भूत है वो आ, कहाँ दिखाई देता है? तो वो एक्ट फोर्थ सीन थर्ड में दिखाई देता है। यहाँ थोड़ा गलत दे रखा, सीन सेकंड दे रखा था, तो आप याद रखिएगा सीन थर्ड में दिखाई देता है। आ, फिर put the odd one out, इनमें से ऑड को बाहर निकालना है। तो चार जो नाम दे रखे हैं, कैस्का, सिन्ना, ब्रूटस, एंटनी, तो बाकी के जो तीनों हैं वो कॉन्स्पिरेटर्स हैं, लेकिन एंटनी इनमें शामिल नहीं है, तो यहाँ एंटनी ऑड वन आउट होगा। फिर है who among the following did not stab Caesar, इनमें से किन किसने सीजर को आ, नहीं मारा था? तो एंटनी है सही जवाब, आ, बाकी सबने वार किया था। फिर question number sixty one, Cassius orders blank space to kill him, तो ये जो जितने दे रखे हैं ये सभी गलत हैं। कैशियस पिंडारस को कहता है कि भाई तुम मेरी हत्या कर दो, तो पिंडारस उसकी हत्या करता है, तो ये सारे गलत जवाब हैं। Question number sixty two, how did Brutus die, तो ब्रूटस की मृत्यु कैसे हुई? By running on over his sword, तो अपनी ही तलवार पर दौड़कर उसने आत्महत्या की थी। फिर है Brutus asks blank space to hold his sword, तो ब्रूटस किसको कहता है कि भाई मेरी तलवार पकड़ लो और इस पर दौड़ के मैं आत्महत्या कर लेता हूँ, तो वो स्ट्रेटो से कहता है। पोर्शिया डाइज बाय, पोर्शिया की हत्या मतलब पोर्शिया की मृत्यु कैसे होती है? Putting coal in her mouth, तो उसने कोयला निगल लिया था, जलती हुई आग निगल ली थी, उससे उसकी मृत्यु हुई। फिर देखिए question number sixty five, the final catastrophe is seen on, तो जो अंतिम आपदा आती है वो किसके ऊपर आती है? अंत में ब्रूटस के ऊपर, जो लास्ट में मरता है ब्रूटस मरता है, तो फाइनल कैटास्ट्रफी ब्रूटस के ऊपर आती है, तो सी सही जवाब होगा। Question number sixty six, when beggars die there are no comets in, यानी जब भिखारी मरते हैं तो कोई पुच्छल तारा नहीं टूटता, तो ये किसके शब्द हैं? कलपूर्णिया के बहुत फेमस स्टेटमेंट है, uh, याद रखिएगा और इम्पोर्टेंट भी है। फिर question number sixty seven, I am constant as a pole star, तो मैं ध्रुव तारे की तरह कांस्टेंट हूँ, स्थिर हूँ। हुज वर्ड्स are these, ये किसके शब्द हैं? ये Julius Caesar के शब्द हैं, लेकिन बड़े आयरनिकल हैं, है ना। कि कहता तो यह है कि मैं ध्रुव तारे की तरह स्थिर हूँ, मतलब जो सोच लिया वो सोच लिया, लेकिन अभी तो कल मतलब वो उसे जाना था सीनेट। कलपूर्णिया ने कहा कि भाई मत जाओ और मैं कह रही हूँ ना, वो कन्विंस कर लेती है। तो राज़ी हो जाता है कलपुर्निया की बात पे कि हाँ नहीं जाऊँगा, ठीक है। आ, मैं एंटनी से कहलवा दूँगा कि मैं बीमार हूँ। लेकिन जब डेसियस ब्रूटस आता है और उसकी चापलूसी करता है तो वो जाने को तैयार हो जाता है है ना? तो अपनी बात से हिल गया ना। तो ये जो स्टेटमेंट है आयरनिकल है I am constant as a pole star फिर देखिए question number sixty eight the fault dear Brutus is not in our stars यानी हमारे सितारों की गलती नहीं है ब्रूटस जो हम इस तरीके से हो गए हैं। तो who uttered these words किसने ये शब्द बोले हैं? कैशियस ने बोले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। Cowards die many times before their death कायर लोग अपनी मौत से पहले कई बार मरते हैं। तो ये किसका स्टेटमेंट है? ये Julius Caesar ने बोला है कि जो बहादुर लोग हैं, वो मौत का स्वाद एक ही बार चखते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। O Julius Caesar thou art mighty yet O Julius Caesar तुम अभी भी शक्तिशाली हो। ये किसने कहा है? ये ब्रूटस ने कहा है। मरने के बाद भी तुम ताकतवर हो। फिर liberty freedom tyranny is dead यानी आज़ादी आज़ादी और जो तानाशाही है उसकी मृत्यु हो चुकी है। Who said this for Caesar तो सीजर के लिए ये शब्द किसने बोले? ये सिन्ना ने बोले हैं। फिर question number seventy two Romans countrymen and lovers hear me for my cause and be silent तो ये शब्द ब्रूटस के हैं, है ना? कंफ्यूज मत हो जाइएगा। लगभग मिलते जुलते हैं Romans countrymen and lovers here और जो एंटनी का स्पीच है फ्रेंड्स रोमन्स एंड कंट्रीमैन है ना? जो नेक्स्ट स्पीच है, यहाँ आके देखेंगे आप क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर में friends Romans countrymen lend me your ears I have come to bury Caesar and not praise him तो दोनों में कंफ्यूज मत हो जाइएगा, है ना? ये वाला सेंटेंस ब्रूटस का है रोमन्स कंट्रीमैन एंड लवर्स और फ्रेंड्स रोमन्स कंट्रीमैन ये एंटनी का है। बहुत ज़्यादा मिलते जुलते हैं तो बच्चे अक्सर इसमें गलती कर देते हैं। तो अब देख ही लिया आपने, ये ब्रूटस का है। O judgement thou art fled to British beast O judgement तुम तो ब्रिटिश बीस्ट की ओर चले गए हो तो ये शब्द किसके हैं? ये एंटनी के शब्द हैं। और फ्रेंड्स रोमन्स कंट्रीमैन ये तो बहुत फ़ेमस स्पीच है एंटनी की तो ये ज़रूर याद रखिएगा। सीजर सफर्स फ्रॉम ये पहले भी आप पढ़ चुके हैं कि सीजर के मिर्गी के दौरे पड़ते हैं तो सही जवाब एपिलेप्सी है सी। फिर who had personal grudge in killing Caesar Caesar को मारने में अपना जो निहित स्वार्थ था, यानी जो व्यक्तिगत शिकायत थी, वो किसको थी? कैशियस को थी। How many drachmas were given to Romans by Caesar in his will तो अपनी वसीयत में कितने ड्रैकमा दिए गए थे Julius Caesar के द्वारा प्रत्येक रोमन को? तो 75 ड्रैकमा दिए गए थे। एंटनी इज़ एंटनी कैसा है? Practical idealist short tempered gamesome तो हालाँकि वो प्रैक्टिकल भी है, ये भी सही जवाब हो सकता था, लेकिन उससे भी ज़्यादा सही मुझे यहाँ गेमसम लगा, यानी शातिर है, चालाक है, जब जैसी परिस्थिति होती है उसके अनुसार जो प्रैक्टिकल लोग होते हैं वो भी होशियार होते हैं, क्लेवर होते हैं, लेकिन जो गेमसम है, खिलाड़ी होते हैं, मतलब खिलाड़ी उस अर्थ में नहीं ओलंपिक में भाग लेने वाले, यहाँ शातिर होते हैं ये लोग। तो एंटनी का जो कैरेक्टर है वो एक शातिर व्यक्ति का कैरेक्टर है, तो ये जो गेमसम वर्ड है ये ज़्यादा फिट बैठता है एंटनी पर। क्वेश्चन नंबर 79 देखिए, who has lean and hungry look, यानी कौन दुबला पतला और भूखा सा दिखता है, तो कैशियस दिखता है, और ये Julius Caesar ने उसके बारे में कहा है, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। Brutus is an honourable man, Brutus एक सम्मानित व्यक्ति है, तो ये बात किसने कही है? एंटनी ने कही है, अपनी स्पीच में कई बार बोली है, Brutus is an honourable man. फिर सीजर is, Caesar है कैसा है, तो यहाँ एम्बिशियस, क्रेडुलस और फिकल माइंडेड में से मुझे फिकल माइंडेड सही उत्तर लगा, uh, क्योंकि आपने देखा कि कैसे उसने अपना निर्णय बदल लिया डेसियस ब्रूटस के कहने पर, तो बी सही जवाब होगा। Caesar is proud, arrogant, infirm, all, तो वो प्राउड भी है, घमंडी भी है, एरोगेंट भी है और इन्फर्म भी है। जैसा आपने देखा कि वो अपना निर्णय बदल लेता है लोगों की बातों में आकर, तो यहाँ ऑल ये सही जवाब होगा। फिर 83 क्वेश्चन नंबर देखिए, how many female characters are there, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, और मैंने आपको पहले भी बता दिया कि कलपूर्णिया और पोर्शिया दो ही फीमेल कैरेक्टर्स हैं, तो ए सही जवाब होगा। फिर who in the play is rash and short tempered, तो इस नाटक में कौन ऐसा है, रैश माने जल्दबाज, शॉर्ट टेम्पर्ड जिसे जल्दी गुस्सा आता है, तो वो कैशियस है। आ, देखा ना आपने कि आ, जैसे ही उसने सुना कि भाई टिटिनियस को लोगों ने कैद कर लिया है, जबकि ऐसा नहीं था, और तो उसने कहा कि भाई मुझे मार डालो, कम से कम उसके लौट के आने का इंतज़ार तो करता, लेकिन बस जल्दबाजी में उसने खुद को मार डाला, जबकि ऐसा नहीं था। तो यहाँ जो सबसे ज़्यादा रैश और शॉर्ट टेम्पर्ड है वो कैशियस है। फिर क्वेश्चन नंबर 85 को देखिए, Brutus character reminds of Shakespeare's which hero, तो ब्रूटस का जो कैरेक्टर है शेक्सपियर के किस हीरो की याद दिलाता है, तो यहाँ जो कैरेक्टर्स दे रखे हैं उनमें हेमलेट के सबसे ज़्यादा नज़दीक है, है ना। हेमलेट भी अपने एक जो तानाशाह है उसका चाचा है क्लॉडियस, उसको मारता है, उसके लिए अपना ज़िंदगी कुर्बान कर देता है। इधर ब्रूटस Julius Caesar को मारने के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर देता है। हालाँकि दोनों की परिस्थितियों में काफ़ी डिफरेंस है, उसका पर्पज़ अलग था, मोटो अलग था हेमलेट का, ब्रूटस का मोटो अलग है। हेमलेट का पर्सनल रिवेंज था, उसके पिता को मारा था चाचा ने, और यहाँ ब्रूटस जो मारता है सारे रोम की भलाई की खातिर सीजर को मारता है। लेकिन बाकियों से तो कोई मैच नहीं है, बाकी तीनों से जो मैच है यहाँ हेमलेट से ही है, जितना थोड़ा बहुत अगर मिलता भी है कैरेक्टर तो। फिर देखिए 86, Julius Caesar is the dominating figure but Brutus is the hero. ये कि Julius Caesar एक मुख्य पात्र है लेकिन ब्रूटस हीरो है। Who says this, ये बात कौन कहता है? ये एसी ब्रैडले का एक स्टेटमेंट है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हम किसी क्रिटिक्स से सहमत हों। क्रिटिक्स का ये मानना है कि ब्रूटस क्योंकि आखिर में जाके मरता है, आखिर तक रहता है, इसलिए ब्रूटस रियल हीरो है। ये बहुत सारे क्रिटिक्स का कहना है, लेकिन मेरी राय ऐसी नहीं है। तो आप चाहें तो क्रिटिक्स के साथ अपनी सहमति रख सकते हैं और उनसे राजी हो सकते हैं कि ब्रूटस रियल हीरो है क्योंकि वो लास्ट में जाकर मरता है और उसके बारे में एंटनी बहुत अच्छा बोलता है, सभी लोग बहुत अच्छा बोलते हैं, उसके कैरेक्टर में कोई बुराई नहीं है। लेकिन मेरे हिसाब से तो Julius Caesar ही हीरो है, लेकिन यहाँ ये स्टेटमेंट ब्रैडले का है। फिर देखिए eighty seven, who is the real hero of the play Julius Caesar. तो Julius Caesar नाटक का रियल हीरो अब आ, काफ़ी लोग यहाँ ब्रूटस लगाएँगे, लेकिन मैं तो Julius Caesar को ही मानती हूँ क्योंकि टाइटल भी है इस ड्रामा का Julius Caesar, और वो भले ही मारा जाता है, बीच में ही मर जाता है, लेकिन वो अदृश्य रूप से अंत तक विद्यमान रहता है। वो जो ब्रूटस है या कैशियस है, उनकी मृत्यु का कारण Julius Caesar ही है। तो मेरे हिसाब से Julius Caesar ही इस नाटक का रियल हीरो है। फिर the last of all the Romans Brutus says this for, तो the last of all Romans ये कैशियस के लिए ब्रूटस ने ये शब्द प्रयोग किए हैं। फिर देखिए which of the following is not the trait of Brutus, तो क्वेश्चन नंबर 89 पूछता है कि इनमें से कौन सा ब्रूटस की क्वालिटी नहीं है। प्राउड घमंडी नहीं है, एरोगेंट भी घमंडी होता है, प्रैक्टिकल व्यावहारिक तो बिल्कुल नहीं है, वो तो आइडियलिस्ट है, प्रैक्टिकल नहीं है। तो ये सारी क्वालिटीज ब्रूटस की नहीं है, तो ऑल ऑफ these सही जवाब है। फिर क्वेश्चन नंबर 90 देखिए, who was deaf by left ear in the play, तो इस नाटक में बाएँ कान से कौन बहरा था? तो Julius Caesar बहरा था, उसका बायां कान से उसे सुनाई नहीं देता था। अब आप कहेंगे कि मैडम बहरे आदमी को आप हीरो मान रही हैं, <laughs> बहरा है वो कमज़ोर, जैसे कैशियस उसका डिस्क्रिप्शन करता है कि इतना कमज़ोर था कि डूब रहा था, तैर भी नहीं पाया, और तो बहुत सारी कमियाँ हैं उसके चरित्र में, लेकिन फिर भी हीरो वही है इस नाटक का। आ, फिर देखिए ट्रेजेडी ऑफ शेक्सपियर अराउजेस, जो शेक्सपियर की ट्रेजेडीज हैं उनसे क्या पैदा होता है? पिटी और फियर पैदा होता है, यानी दया आती है हमें कैरेक्टर पर और डर भी लगता है। दया किस लिए आती है? क्योंकि वो जो कष्ट उठाते हैं उनकी गलती उतनी बड़ी नहीं होती। चाहे आप ओथेलो को लीजिए, हैमलेट को लीजिए, किंगलियर को लीजिए, है ना, तो ये जो सारे हीरोज़ हैं वो कष्ट ज़्यादा उठाते हैं, गलती उनकी उतनी बड़ी नहीं होती है, तो इसलिए उन पर दया आती है। और फियर क्यों उठता है? क्योंकि उनके अंदर जो कमियां हैं, जैसे मान लीजिए मैकबेथ है, वो एम्बिशियस है, तो हम सभी एम्बिशियस होते हैं। किंगलियर है, उसको थोड़ी सी चापलूसी पसंद है, अपनी तारीफ पसंद है, लोग उसके कहें कि भाई आप ही हमारे सब कुछ हो, हम आपसे ही सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, तो हर कोई यही सुनना चाहता है कि मतलब इस तरीके की चापलूसी हर किसी को पसंद होती है, तो ये हमारे करेक्टर के अंदर भी है। या ओथेलो है, ओथेलो थोड़ा क्रेडुलस है और अपनी बीवी पर शक करता है, तो हम सभी थोड़े शक्की होते हैं, डाउटफुल होते हैं, अपने मतलब लाइफ पार्टनर पर कई बार शक करते हैं। तो ये ऐसी वीकनेसेस हैं। या फिर हेमलेट का है, प्रोक्रेस्टिनेशन है, हेमलेट काम को टालता जाता है, चाचा का मर्डर करना है तो उसको टालता रहा एंड तक, जब तक खुद नहीं मर गया। तो ये हम लोगों के अंदर भी होती है ड्रॉबैक कि हम काम को टालते रहते हैं, कोई ना कोई बहाना मारते रहते हैं। तो हमको डर ये लगता है कि ये सारे जो दुर्गुण हैं वो हमारे अंदर भी हैं, ड्रॉबैक्स हैं, फ्लॉज हैं, ये हमारे कैरेक्टर में भी हैं। तो जैसा हीरो के साथ हुआ वैसा ही हमारे साथ ना हो जाए कहीं लाइफ में, तो ये फियर की वजह होती है, डर की वजह होती है। तो पिटी और फियर शेक्सपियर की ट्रेजेडी को देखकर हमारे मन में पैदा होते हैं। फिर देखिए question number 92, how many acts and scenes are there in Julius Caesar? तो फाइव एक्ट्स एटीन सीन्स हैं। फिर 93 question number, this was the noblest Roman of them all, तो ये ब्रूटस के बारे में कहा गया है और किसने कहा है? एंटनी ने कहा है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी। Shakespeare was associated with, Shakespeare का संबंध किससे था? ग्लोब थिएटर, ग्लोबल नहीं ग्लोब थिएटर है। Cato is friend to Cato Brutus का दोस्त है। Julius Caesar is a tragedy, Julius Caesar एक ट्रेजेडी है। सीजर डिसलाइक, सीजर को कौन पसंद नहीं था? उसको कैशियस बिल्कुल पसंद नहीं था क्योंकि वो दुबला पतला और भूखा सा दिखता था। Tragedy in Greek drama deals with the fate of, तो जो यूनानी ड्रामा है उसमें ट्रेजेडी किसके भाग्य से संबंधित है? वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पीपल, यानी असाधारण लोग, जैसे कि शेक्सपियर के भी हैं, शेक्सपियर के जो हीरोज हैं वो असाधारण लोग हैं, कोई राजा है, राजकुमार है, आर्मी जनरल है। तो ग्रीक ड्रामा में भी यही होता था, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोग होते थे, रस्टिक्स ग्रामीण लोग नहीं होते थे, किसान लोग बिल्कुल नहीं होते थे, कॉमन पीपल सामान्य लोग बिल्कुल हीरो नहीं होते थे, डाउन ट्रोडन्स दबे कुचले लोग वो बिल्कुल हीरो नहीं होते थे। ये इस तरीके के जो लोग हैं कॉमन पीपल या डाउन ट्रोडन, वो जॉन गॉल्सवर्दी के ड्रामाज में हीरो हैं, है ना। लेकिन शेक्सपियर में ऐसा नहीं है और ग्रीक ट्रेजेडी में भी ऐसा नहीं था। फिर क्वेश्चन नंबर 99 देखिए, the place of tragedy Julius Caesar is, तो जो Julius Caesar ट्रेजेडी कहाँ पर होती है? रोम में होती है। शेक्सपियर वॉज, तो शेक्सपियर एलिजाबेथन था, एलिजाबेथन ड्रामेटिस्ट था। तो ये हुए आपके 200 क्वेश्चंस। मेरे हिसाब से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन शायद कोई ऐसा नहीं रहे होगा जो आप नहीं कर पाएंगे, लेकिन डिटेल्ड स्टडी ज़रूर कीजिएगा, डिटेल में ड्रामा को ज़रूर पढ़िएगा। और इसके साथ ही ये वीडियो मैं यहाँ ही समाप्त करूँगी। धन्यवाद।